आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। पहले एक अपील। अठारह वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों पर निःशुल्क राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवा श्रोताओं से हमारा आग्रह है कि कोविड रोधी टीका लगवाएं और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। कोविड स्वास्थ्य के लिए खतरा बना हुआ है, ऐसे में एहतियाती उपायों के पालन में कोताही ना बरतें। जब तक जरूरी ना हो घर से बाहर ना निकलें और तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएं और साफ सफाई रखें और टीका लगवाएं। कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। अब इस बुलेटिन के समाचार। सबसे पहले मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय उर्वरक मंत्री से चार लाख मीट्रिक टन से अधिक यूरिया और तीन लाख मीट्रिक टन से अधिक डी ए पी खाद देने का अनुरोध किया। कृषि संबंधी योजनाओं की जानकारी देने के लिए युक्तधारा पोर्टल की शुरुआत। प्रदेश में कल से चलाया जाएगा दो दिवसीय कोविड रोधी टीकाकरण महाअभियान और राज्य की खेल प्रतिभाओं की खोज के लिए आज से शुरू हो रहा है टैलेंट सर्च अभियान। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में धान रोपण का कार्य प्रगति पर है, जिसके लिए डी ए पी की मांग राज्य में बढ़ गई है। इसके साथ ही मक्का एवं धान में यूरिया की ड्रॉप ड्रेसिंग की जा रही है, जिससे यूरिया की भी मांग बढ़ी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल नईदिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और रसायन एवं उर्वरक मंत्री मनसुख एल मांडविया को ये जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रदेश को अभी तक यूरिया के बारह लाख तेरह हजार मीट्रिक टन आवंटन की मांग के विरुद्ध केंद्र द्वारा केवल आठ लाख मीट्रिक टन अभी तक दिया गया है। इसी प्रकार डी ए पी आठ लाख पांच हजार मीट्रिक टन के आवंटन के विरुद्ध केवल पांच लाख मीट्रिक टन मुहैया कराया गया है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने केंद्रीय मंत्री से अनुरोध किया कि शेष चार लाख तेरह हजार मीट्रिक टन यूरिया और शेष तीन लाख पांच हजार मीट्रिक टन डी ए पी केंद्र द्वारा शीघ्र जारी किया जाए। केंद्रीय मंत्री को बताया गया कि पच्चीस और छब्बीस अगस्त को टीकाकरण के महाअभियान का द्वितीय चरण आयोजित किया जा रहा है। अभियान को दो दिवसों में कुल पैंतीस लाख नागरिकों के टीकाकरण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। केंद्रीय मंत्री ने आश्वासन दिया कि ग्यारह लाख टीके की डोज राज्य सरकार को चौबीस अगस्त तक केंद्र द्वारा मुहैया करा दी जाएगी।
सरकार ने एक नए भू स्थानिक नियोजन पोर्टल युक्तधारा की शुरुआत की है। ये पोर्टल सुदूर संवेदी और भौगोलिक सूचना प्रणाली आधारित डेटा का उपयोग करके नई मनरेगा संपत्तियों को सुविधाजनक बनाने में मदद करेगा। केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने इस पोर्टल का शुभारंभ किया। परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि ये प्लेटफॉर्म महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा, एकीकृत जल ग्रहण प्रबंधन कार्यक्रम, प्रति बूंद अधिक फसल और विभिन्न राष्ट्रीय ग्रामीण विकास कार्यक्रमों के तहत राष्ट्रीय कृषि विकास योजना और संबंधित भौगोलिक चित्रों और आंकड़ों का भंडारण उपलब्ध कराएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज सुबह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा प्रदेश के क्राइसिस मैनेजमेंट समितियों के सदस्यों से चर्चा करेंगे। मुख्यमंत्री चर्चा के दौरान दो दिवसीय वैक्सीनेशन महाअभियान के संबंध में की गई तैयारियों की जानकारी लेंगे और समितियों को आवश्यक निर्देश देंगे। गौरतलब है कि प्रदेश में कल से वैक्सीनेशन का महाअभियान चलाया जाएगा। मुख्यमंत्री श्री चौहान प्रदेश के विकासखंडों, वार्डों, ग्रामों और नगरों में गठित क्राइसिस मैनेजमेंट समितियों के सदस्यों से बातचीत भी करेंगे। मुख्यमंत्री श्री चौहान इसके पहले इक्कीस अगस्त को इन सदस्यों से चर्चा करते हुए कहा था कि सोशल मीडिया पर भी अपील करते हुए लोगों को प्रेरित किया जाए, विभिन्न क्षेत्रों के प्रख्यात व्यक्तियों का भी सहयोग लिया जाए। मुख्यमंत्री श्री चौहान का मानना है कि वैक्सीनेशन महाअभियान में आशा और उषा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के साथ ही स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा विभाग केंद्रीय भूमिका में रहेगा। महाअभियान में घर घर जाकर लोगों को पीले चावल देकर वैक्सीनेशन के लिए आमंत्रित किया जा रहा है। जिला स्तर पर कलेक्टर सामाजिक संगठनों के साथ मिलकर विभिन्न नवाचारों को भी अंजाम दे रहे हैं। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी के अमृत महोत्सव पर प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता अब से हर बुधवार। इसमें मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्रता सेनानियों, प्रदेश के इतिहास, भूगोल, पर्यटन स्थलों और प्रदेश की अन्य घटनाओं से संबंधित एक प्रश्न प्रत्येक बुधवार शाम के समाचार बुलेटिन में पूछा जाएगा। आप इस प्रश्न का उत्तर हमारे ईमेल आकाशवाणी समाचार quiz at the rate Gmail dot com पर दे सकते हैं। उत्तर के साथ प्रश्न का क्रमांक, अपना नाम, पूरा पता, मोबाइल नंबर और अपना एक फोटो भी जरूर भेजें। सबसे पहले सही उत्तर देने वाले श्रोता का नाम अगले सप्ताह बुधवार को शाम के समाचारों में घोषित किया जाएगा।
आजादी का अमृत महोत्सव।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में कोविड रोधी नियमित टीकाकरण के साथ ही कल पच्चीस और छब्बीस अगस्त को टीकाकरण महाअभियान चलाया जाएगा। प्रदेश में साठ प्रतिशत पात्र व्यक्तियों को कोरोना का प्रथम डोज लग गया है, परंतु बारह प्रतिशत ने दूसरा डोज लगवाया है। टीकाकरण महाअभियान में पच्चीस अगस्त को कोरोना वैक्सीन का पहला और दूसरा डोज तथा छब्बीस अगस्त को दूसरा डोज निर्धारित केंद्रों पर लगाया जाएगा। इस समय प्रदेश वैक्सीनेशन के में देश में दूसरे स्थान पर है। प्रदेश में अभी तक चार करोड़ से अधिक लोग वैक्सीन का पहला और दूसरा डोज लगवा चुके हैं। प्रदेश में वैक्सीनेशन के लिए पात्र आबादी पांच करोड़ अड़तालीस लाख नब्बे हजार है। मुख्यमंत्री ने कल होने वाली मंत्रिपरिषद की बैठक स्थगित कर मंत्रियों को अपने प्रभार के जिलों में वैक्सीनेशन महाअभियान की तैयारियां सुनिश्चित करने के लिए कहा है। प्रदेश में प्रतिभावान खिलाड़ियों की खोज कर उनकी प्रतिभा को निखारने के लिए राज्य शासन आज से प्रतिभा चयन कार्यक्रम शुरू कर रहा है। अभियान में खेल एवं युवा कल्याण, स्कूल शिक्षा एवं आदिम जाति कल्याण विभाग के समन्वय से अभियान चलाया जाएगा। अभियान में लगभग दो हजार पाँच सौ बालक बालिकाओं का चयन कर प्रदेश में संचालित अत्याधुनिक संसाधनों से लैस विभिन्न खेल अकादमियों तथा राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रशिक्षकों की देखरेख में प्रशिक्षण दिया जाएगा। भोपाल के बड़े तालाब में नवंबर महीने में प्रस्तावित राज्य वाटर स्पोर्ट्स अकादमी की यूथ वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता में पहली बार सात देशों के वाटर स्पोर्ट्स खिलाड़ियों के शामिल होने की संभावना है। इस बारे में प्रदेश के खेल एवं युवा कल्याण मंत्री श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय क्रियान्वयन समिति की उच्च स्तरीय बैठक संपन्न हुई। खेल मंत्री श्रीमती सिंधिया ने बताया कि वाटर स्पोर्ट प्रतियोगिता में सात देश नेपाल, भूटान, म्यांमार, थाईलैंड, बांग्लादेश, श्रीलंका एवं भारत देश में भाग लेंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। विदिशा जिला कलेक्टर ने जिले के अधिकारियों को निर्देश दिए कि जिले के सभी तालाबों, डैम, नदी नालों और पानी भराव वाले क्षेत्रों पर लगातार निगाह रखें और खतरे वाले स्थानों पर चेतावनी बोर्ड लगाए जाएं। पन्ना भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने कल पन्ना में कई विकास कार्यों की आधारशिला रखी। नरसिंहपुर जिले के गोटेगांव में कल नगर देवता ठाकुर बाबा मंदिर में कंजलियों के मेले में देर रात तक भक्तों की खासी भीड़ रही और खंडवा में ग्यारह सितंबर नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय उर्वरक मंत्री से चार लाख मीट्रिक टन से अधिक यूरिया और तीन लाख मीट्रिक टन से अधिक डी ए पी खाद देने का अनुरोध किया। कृषि संबंधी योजनाओं की जानकारी देने के लिए युक्तधारा पोर्टल की शुरुआत। प्रदेश में कल से चलाया जाएगा दो दिवसीय कोविड रोधी टीकाकरण महाअभियान और राज्य की खेल प्रतिभाओं की खोज के लिए आज से शुरू हो रहा है टैलेंट सर्च अभियान। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।